फ्री कुंडली विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Astro Vastu expert Sakshi Sanjeev Thakur channel को।
राधे राधे दर्शकों, मैं साक्षी ठाकुर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका इस बेहद खास प्रोग्राम जिसका नाम है क्या कहते हैं आपके सितारे। तो दर्शकों, आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं के छोटे छोटे उपाय लेकर हम लोग रोज़ आपसे मिलते हैं, आपके जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान करते हैं। तो मेरे प्यारे दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, देखिए छोटी छोटी चीज़ें जो हमारे घर में पड़ी होती हैं और उनसे हम अपने बड़े बड़े मुसीबतों को दूर कर लेते हैं। तो आज मैं आपके घर में आपके आपके सामने लेकर आई हूँ एक छोटी सी चीज़ जो आसानी से आपके घर में मिल जाएगी और वो है पीली सरसों। पीली सरसों को आपको पता ही है कि ये जो है पीली सरसों का प्रयोग जो है ये बहुत ही ज़बरदस्त है और मैंने इसका प्रयोग आपको पहले भी बताया हुआ है कि अगर आपका व्यापार बंद हो रहा है तो आपने पीली सरसों का कुछ आपको प्रयोग करके आप कैसे अपने बंद पड़े व्यापार के, बंद पड़े कारखाने के, बंद पड़ी दुकान के, बंद पड़े बिजनेस को दोबारा से गति में ला सकते हैं। तो आज मैं आपको इन सारे छोटे छोटे उपायों के बारे में बात करूंगी और साथ में आपको ये बताने जाऊंगी कि ये सब उपाय करते समय आपको बहुत बहुत जो है ध्यान देना होता है, क्योंकि गलत उपाय आपकी इस लाइफ को ख़राब भी कर सकता है, तो एक सही उपाय आपके जीवन को सुचारू रूप से चला सकता है। तो दर्शकों, आज हम बात करेंगे कि पीली सरसों के लिए, क्योंकि ये बहुत ही एक आम चीज़ है जो आपके घर में आसानी से आपको जो है घर में मिल जाती है। अगर हम प्राचीन तंत्र की बात करें, शास्त्रों की बात करें, तो पीली सरसों के कुछ ऐसे प्रयोग जो होते हैं और इतने अचूक होते हैं जिनका असर जो है वो आपको तुरंत दिखता है, तुरंत आपको जो है इन, इन चीज़ों का असर दिखता है। और ये उपाय जो है वो किसी का बुरा करने के लिए हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि अपनी जो हमारे ऊपर जो नेगेटिव चीज़ें हैं उनको हम जो है दूर करने के लिए इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं। तांत्रिक प्रयोगों से जो है ना अनेक पर, तांत्रिक प्रयोग अगर हम करते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ें जो है यूज़ होती हैं, लेकिन पीली सरसों के अंदर ही इतनी सारी क्वालिटीज़ होती हैं जो बहुत सारी चीज़ें ना लेकर हम एक ये पीली सरसों के अंदर इतनी ज़बरदस्त आपकी नेगेटिविटी को जो है ग्रहण करने की इतनी पावर होती है कि जिससे हम अपनी नेगेटिव एनर्जी को एकदम से जो है वो छू मंतर कर सकते हैं और इसका असर भी जो है वो बहुत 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 जल्दी आता है। तो चलिए बात करते हैं कि क्या करना है आपको। सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपने जो है एक प्लास्टिक का जो है डोना लेना है। डोना जिसे आप जो है प्लास्टिक की एक डिस्पोजेबल जो प्लेट्स होती हैं छोटी छोटी सी, आपने छोटी सी प्लास्टिक की डिस्पोजेबल प्लेट लेनी है। उसमें आपने रखनी है, आपने एक जो है एक मुट्ठी पीली सरसों, एक मुट्ठी पीली सरसों आपने लेनी, जितनी भी आपकी मुट्ठी में आ जाए। और अगर आप जो है चुटकी नहीं लेनी है, आपको मुट्ठी लेनी है, जितनी आपकी मुट्ठी के अंदर आ जाए, और उसे अपने उल्टे कान की तरफ ले जाइए और उल्टे कान से उस पीली सरसों वाली मुट्ठी को अपने पीछे से घुमाइए, अपने पीछे से घुमाते हुए आगे की तरफ लेकर आइए।
पीछे से घुमाते हुए इसे आगे की तरफ लेकर आइए और जब आप इसे लेकर आएंगे और उसे इस आपने जो है ये सात बार इसे एंटी क्लॉक वाइज वारना है। एंटी क्लॉक वाइज का मतलब होता है जैसे क्लॉक हमारी सीधी चलती है, आपने क्लॉक सीधी नहीं चलानी है, आपने एंटी क्लॉक वाइज, क्योंकि अगर आप सीधी चलाते हैं तो इसका मतलब कि आप किसी चीज़ को ग्रहण कर रहे हैं, कुछ पॉजिटिविटी को ग्रहण कर रहे हैं। आप अपनी नेगेटिविटी को आप जो है अपने से दूर कर रहे हैं, तो आपको उस उपाय को एंटी क्लॉकवाइज करना है। तो एंटी क्लॉकवाइज इसको जो है सर से आपको जो है वारना है और आपने जो है इसको जो है जाकर आपने आ, सर से वारने के बाद अगर देखिए मिनिमम सेवन टाइम्स आपको करना है और मैक्सिमम आप इकतीस बार जो है इसे सर से वार सकते हैं। इकतीस बार आपको जो है सर से वारना है और सर से वारने के बाद आप इसे जो है जाकर अपने घर के डस्टबिन में, नहीं तो अपने घर के बाहर किसी डस्टबिन में जाकर इसे फेंक दीजिए और आप देखेंगे तुरंत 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 आपको इसका रिजल्ट दिखेगा। अगर आपके पास व्यवस्था है तो आप इसे किसी किसी चीज़ में, किसी आप हवन कुंड में रखकर जो है इसे जला भी सकते हैं। थोड़ी सी घी कपूर डाल दीजिए और उसमें पीली सरसों डाल दीजिए, और लेकिन कपूर को आपको अपने सर से नहीं वारना है, सिर्फ पीली सरसों को ही आपको वारना है। कपूर आपको जो है जलाने के लिए प्रयोग करना है बस, और उसके साथ में आप पीली सरसों को जो अपने से ऊपर से वारेंगे उसे भी आप जो है जला दीजिए। तो ये जलाने पे आपको बहुत बहुत राहत मिलेगी। हवन कुंड में जला दीजिए, किसी तसले में जला दीजिए, या कोई बर्तन है आपके पास खाली, कोई पुराना बर्तन है उसमें जला रख कर जला दीजिए। अगर आप जला देते हैं तो बहुत एकदम से आपको राहत महसूस होगी। अगर आप जलाने की अगर आपके पास व्यवस्था नहीं है तो आप इसे डस्टबिन में भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरी प्रेफरेंस पूछोगे कि मैं प्रेफरेंस में क्या क्या बोलना चाहूँगी, तो मैं आपको यही बोलना चाहूँगी कि आप इसे जला दीजिए, क्योंकि जो भी आपकी चीज़ें होंगी वो आपकी जल जाएंगी। लेकिन अगर आप कभी जल्दी जल्दी में हो और आपको लग रहा है कि मुझे कोई नेगेटिविटी आ रही है और आप उस नेगेटिविटी से निकल नहीं पा रहे हैं, तो अपने सर से आप उतार कर जो है इसे घर के डस्टबिन में या फिर बाहर के डस्टबिन में आप इसे फेंक सकते हैं। और दूसरा उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ जो बड़ा ही अचूक उपाय है, और इस उपाय को बहुत बहुत लोगों को मैंने करवाया है और जो है इसका बहुत, इसका रिज़ल्ट भी जो है वो बहुत बहुत बढ़िया आता है। रिज़ल्ट इसका बहुत अच्छा आता है और इसका उपाय का चमत्कार आपको देखने को मिलेगा और तुरंत इसका चमत्कार, क्योंकि ये देखिए इसका चमत्कार, इसका जो ये उपाय है इसका चमत्कार आपको एकदम से आपको देखने को मिलेगा। इसमें तो ये है कि अगर आपका कोई दुश्मन आपका कोई परेशान कर रहा है तो आप क्या करें, एक ते एक दिया ले लें, उसमें कुछ पीली सरसों डालें, उसमें काले रंग की बत्ती डालें और उसे जो है आप जो है क्या करें, एक मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूँ, ज़बरदस्त मंत्र है, ओम होम जू सा।
ओम होम जू सा, ओम होम जू सा, ओम होम जू सा, ओम होम जू सा की एक माला का मंत्र जाप करें। ये नियम जो है, ये मंत्र जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी और ये मंत्र आपको हमारे स्क्रीन पर भी आपको आ रहा होगा। और ये मंत्र का जो है आपने माला करनी है और ये माला आप एक माला कर लीजिए, दो माला कर लीजिए, ग्यारह माला कर लीजिए। अपने देवी देवताओं का, अपने कुल देवी का ध्यान करते हुए आपने ये माला जो है घर में बैठकर भी कर सकते हैं और आप ये जो है ये किसी मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं या पीपल के पेड़ के नीचे खड़े होकर आप बहुत परेशान हैं और आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है, आप चाहते हैं कि घर वाले जो हैं आपका, घर वाले जो हैं आपका जो आपको परेशान सोचेंगे कि पता नहीं क्या कर रहा है, या घर में बड़ी सारी चीज़ें होती हैं, हमारे बच्चे होते हैं और हम परेशान भी हैं लेकिन हम घर पर नहीं करना चाहते, तो आप किसी पीपल के पेड़ के नीचे जाकर आप ये जो है ये जाप कर सकते हैं और ये माला वहीं पर कर सकते हैं। ओम हुम जू सा का मंत्र आपको जो है ये पढ़ना है। आपने एक माला करनी है, दो माला करनी है, जितनी माला आप कर सकें ये आप कीजिए और ये जो दिया है वहीं पर आप जला दीजिए। पीपल के पेड़ के नीचे जो है ये दिया जो है आप जला दीजिए। अब मैं आपको एक उपाय बताने जा रही हूँ जो आपके काम काज को चलाने का उपाय है। आपके काम काज जो है वो नहीं चल रहा है, आपका काम काज जो है वो बहुत दिक्कत परेशानी आ रही है, काम काज को लेकर आप परेशान रहते हैं, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, आपका कोई भी आपको दिक्कत परेशानी आ रही है, अगर काम से लेकर किसी भी चीज़ से रिलेटेड आपके घर से आप काम कर रहे हैं, चाहे आप कहीं से भी काम कर रहे हैं, चाहे आप वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम ऑफिस कर रहे हैं, कहीं से भी आप काम कर रहे हैं, आपका ऑफिस नहीं चल पा रहा है, आपका घर नहीं चल पा रहा है, आपने बुटीक खोल रखा है, आपने जो है पार्लर खोल रखा है, कोई भी काम आप जो है ऑनलाइन भी कर रहे हैं तो भी आपको ये जो है उपाय जो है वो करना है। और ये ऐसा अचूक उपाय है जिसको करने से आपको तुरंत का तुरंत आपको उसका रिजल्ट जो है वो देखने को मिलता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आपने जो है फिर आपने एक डिस्पोजेबल प्लेट में, डिस्पोजेबल डोंगे में जो है प्लास्टिक के डिस्पोजेबल डोंगे आते हैं, उसमें आपने जो है ये पीली सरसों लेनी है, कुछ पीली सरसों के दाने लेने हैं। अगर आपकी एक मुट्ठी में जितने भी आ जाएं, जितने भी आपकी एक मुट्ठी में आ जाते हैं, आपने उतने ले लेने हैं और उसके बाद उसे अपने पूरे ऑफिस के अंदर घुमाना है, उसे पूरे ऑफिस में घुमाना है और उसे जो है अपने इष्ट देव को याद करते हुए, अपने कुल देवी देवताओं को याद करते हुए, अपने व्यापार के ऊपर ध्यान लगाते हुए, आप अपने जो है कार्य का, कार्य के बारे में सोचते हुए कि मेरा कार्य जो है वो चलने लग जाए, मेरा कार्य जो है वो बहुत बढ़िया हो जाए, और ऐसे करते हुए अपने कार्यस्थल में आपने जो है इस सामान को लेकर, इस सामान को लेकर आपने एक चक्कर लगाना है, कोने कोने से लेकर सारा चक्कर आपको लगाना है और गोल चक्कर आपको लगाना है। जैसे आप ये चक्कर लगा लेंगे उसके बाद इसको, इसके बाद आपने जो है वो पीछे मुड़कर नहीं देखना है और आपने तुरंत इसको जो है ये आपका डोना था इसको लेकर तुरंत अपने घर से, अपने ऑफिस से, जहाँ से भी आप ये प्रक्रिया कर रहे हैं, आप अपने घर की नेगेटिविटी को हटाना चाहते हैं तो घर से कर लीजिए, आप अपने ऑफिस की नेगेटिविटी को हटाना चाहते हैं तो ऑफिस से कर लीजिए। जहाँ पर भी लगता है आपको कुछ तंत्र मंत्र की लग चौकी बाधा कुछ है या किसी ने कुछ किया कराया है, कोई आपकी काम चलते चलता बंद गया है, रुक गया है, अटक गया है और हर काम आपका जो है वो बस थोड़े ही दिनों बाद जो है वो काम ख़त्म हो जाता है या बंद जाता है, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप ये जो है जैसे आप ये घुमाएंगे, ये डिस्पोजेबल प्लेट के अंदर जितना भी आपने जो सरसों, पीली सरसों ली है उसे अपने ऑफिस में कोने कोने से घुमाने के बाद आप तुरंत अपने ऑफिस से बाहर निकल जाएंगे और जाकर कहीं पर भी चौराहे के वहाँ पर मैं आपको हमेशा मना करती हूँ कि चौराहे पर मत फेंकिए, क्योंकि कई लोग आपको बताएंगे चौराहे पर फेंक दीजिए। आपको जो है ये जाकर किसी बाहर किसी कूड़े में जाकर इसको फेंक देना है। बाहर भी हमारे एमसीडी के कितने सारे कूड़ेदान पड़े होते हैं, तो आप जो है वहाँ पर किसी बाहर जाकर किसी भी एमसीडी के कूड़ेदान में जाकर फेंक दीजिए या कहीं पर भी आप बाहर जाकर जहाँ पर आपको कूड़ा वगैरह दिख रहा हो वहाँ पर आप फेंक दीजिए। इसे कहीं पर भी आपको सड़क पर नहीं बिखेरना है, तो ये इस बात का आपको बड़ा बड़ा ध्यान रखना है। और आप ये छोटे से उपाय से आप देखेंगे कि आपके जीवन में कितना बड़ा चमत्कार आपको देखने को मिलता है। आपके सभी बंद किए हुए अटके हुए कार्य जो हैं वो आपके होने लग जाते हैं और आपके ऊपर कोई भी भूत प्रेत बाधा, कोई भी आपके जो है बुद्धि को किसी ने रोक दिया है, कोई आपका जो है कोई नेगेटिव आपको लगता है मेरा दुश्मन खड़ा हो गया है, कोई आपके साथ में नेगेटिविटी कर रहा है, तो ये पीली सरसों का ऐसा उपाय होगा और इससे आपका राहु ग्रह तो ठीक होगा ही होगा, आपके केतु भी ठीक हो जाएंगे। और राहु और केतु क्या करते हैं कि मिलकर हमें गुप्त चीज़ों में फंसाते हैं। राहु आपके जीवन में अचानक घटने वाली घटना है और केतु आपको अचानक से जो है आपको जो है गुप्त शत्रुओं से हमें पीड़ित करवाता है। बार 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 हमें ऐसे रोग दिलवाता है, बार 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 हमें ऐसे गुप्त शत्रु करवा देता है कि जिससे हमारा बहुत ज़्यादा हमारा सत्यानाश जो है वो होना शुरू हो जाता है, हमारी बुद्धि जो है वो बंद जाती है, हमारे काम जो है वो रुक जाते हैं या ऐसा लगता है कि किसी ने हमारा काम को रोक दिया है। तो अगर आपको भी कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो कि किसी को लगता है आपको कोई आपका कोई ऐसा काम है जो आपका बहुत समय से नहीं हो पा रहा है, या आपकी बुद्धि जो है आपकी रुकी हुई महसूस होती है, बुद्धि आपकी बस ऐसा लगता है कि सारी ज़िंदगी में जो है वो ब्लॉकेजेस शुरू हो गई हैं, तो ये जो अचूक उपाय मैंने आपको तीन उपाय बताए हैं ये आपको ज़रूर करने हैं। ये उपाय करते ही आपके जीवन में आपको चमत्कार देखने को मिलेगा, आपकी लाइफ में आपको प्रोग्रेस होती हुई नजर आएगी और धीरे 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 आपको प्रोग्रेस होती हुई नजर आ जाएगी।
और ये उपाय अब आप पूछेंगे कि कहाँ पर करना है, कैसे करना है, तो ये उपाय जो है कब करना है, तो आप दिन शनिवार, शनिवार को आप ये उपाय कर सकते हैं। अगर आप शनिवार नहीं कर सकते हैं तो आप वीरवार को भी, बृहस्पतिवार और जो है शनिवार, ये दो दिन आप ये जो है उपाय कीजिए, आपको बहुत बहुत राहत मिलेगी। और कम से कम तीन शनिवार या तीन बृहस्पतिवार ये उपाय करना मत भूलेगा अच्छे रिजल्ट आने के लिए। तो तीन बार आप ये उपाय ज़रूर कीजिए ताकि आपको ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएँ। अब मैंने आपको जो ये तीन उपाय बताए हैं, इसमें से कोई एक उपाय को आप तीन बार कर सकते हैं या तीनों उपायों को भी आप तीन बार कर सकते हैं। वो आपके ऊपर समस्या आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपको समस्या कितनी ज़्यादा है। तो दर्शकों, ऐसे ही छोटे छोटे उपाय लेकर मैं आपके सामने आती रहूँगी, लेकिन मैं आपको बोलना चाहूँगी कि अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, ताकि और लोगों का भी इस प्रोग्राम के माध्यम से जो है वो भला होता रहे। दर्शकों, आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर साक्षी ठाकुर अपनी वाणी को यहीं विराम दूंगी। राधे राधे।